वाहिनी हिंदी के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है, जहां आपके लिए लेकर के आते हैं इंडियन डिफेंस की प्रमुख अपडेट्स को सबसे पहले। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस से संबंधित रिपोर्ट्स के बारे में, जहां पर यह दावा किया जा रहा है कि light combat aircraft Tejas programme एक बार फिर से डिले को फेस कर चुका है। हम जानेंगे रियलिटी क्या है, क्या एक सोचा समझा जो प्रोपेगेंडा है ये तेजस प्रोग्राम को लेकर के फैलाया जा रहा है और ये प्रोपेगेंडा फैक्ट से कितना अलग है, इसको भी हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। दोस्तों, न सिर्फ हम बल्कि भारतीय वायुसेना भी पहले Tejas Mark one A fighter aircraft का काफ़ी बेसब्री से इंतजार कर रही है, क्योंकि यह वो फाइटर एयरक्राफ्ट है जो कि एक क्रिटिकल गैप जनरेट हुआ है पुराने एयरक्राफ्ट के रिटायर होने के बाद, उनको फिल करेगा, बल्कि भारतीय वायुसेना की ताकत को भी कई गुना ज़्यादा बढ़ा देगा। और शायद सही मायनों में अगर हम बात करें तो ये इकलौता फाइटर है इस समय भारत में जिसको हम लोकली बड़े नंबर्स पे बना सकते हैं। और इसके लिए बाकायदा फरवरी दो हज़ार इक्कीस में मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के बीच में एक बड़ा कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ था, जहां पर तिरासी एल सी ए तेजस की खरीद की बात की गई थी। इस तिरासी जेट में दस जो एयरक्राफ्ट है या दस ट्रेनर एयरक्राफ्ट हैं और तिहत्तर Tejas Mark one A standard के फाइटर जेट शामिल हैं। और इस कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से जो डिलीवरी थी पहले लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस की, ये फरवरी दो हज़ार चौबीस में शुरू की जानी थी, लेकिन हम लोग अब मई में पहुंच चुके हैं, लेकिन अभी तक जो पहला एयरक्राफ्ट है ये इंडियन एयरफोर्स को डिलीवर नहीं किया जा सका है। उनतीस मार्च को जेन्स की एक रिपोर्ट में यह दावा किया जाता है कि तेजस मार्क वन ए की जो डिलीवरी है ये डिले हुई है। इसके पीछे उन्होंने कारण बताया था सप्लाई चेन इश्यूज का, जो कि जियोपॉलिटिकल इन्वायरमेंट और जो अभी नए इवेंट्स हैं इनकी वजह से प्रभावित हुई है। और कुछ क्रिटिकल कंपोनेंट और इक्विपमेंट हैं जो कि फॉरेन कंट्रीज से हम इंपोर्ट करते हैं, वो इस समय यूरोप और मिडिल ईस्ट में जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं इनकी वजह से प्रभावित हुए हैं और उनकी डिलीवरी लेट हुई है। लेकिन इन सप्लाई चेन इफेक्ट्स की अगर हम बात करें या इफेक्ट की बात करें तो इससे हट के आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए कि इनका कोई भी प्रभाव पहले Tejas Mark one A jet पे नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि ऑलरेडी वो बन के तैयार है और उसने अपनी पहली उड़ान को भी पूरा कर लिया है। ये जो डिले हुई है ये सप्लाई चेन इश्यूज की वजह से नहीं हुई है, बल्कि ऐन मौके पर भारतीय वायुसेना के द्वारा कुछ नए अपग्रेड्स को रिक्वेस्ट किया गया था, जिन्हें एच ए एल के द्वारा पूरा किया गया है। इन अपग्रेड्स में हमें नया सॉफ्टवेयर डिफाइंड रेडियो देखने को मिला है और इसके अलावा जो मिशन सॉफ्टवेयर है इनको भी लास्ट मिनट में अपग्रेड किया गया है। जो सॉफ्टवेयर डिफाइंड रेडियो है ये एक सिक्योर कम्युनिकेशन को इंश्योर करता है, जो कि न सिर्फ फाइटर जेट्स के बीच में होते हैं बल्कि एवैक्स और दूसरे जो ग्राउंड एसेट्स हैं इनके बीच में भी जो सिक्योर कम्युनिकेशन है इसको ये इंश्योर करता है। और आप सब जानते हैं कि बालाकोट स्ट्राइक में इसी चीज़ की कमी थी और इसी से सबक लेते हुए भारतीय वायुसेना ने तुरंत तत्काल तौर पर सॉफ्टवेयर डिफाइंड रेडियोज की खरीद की बात की थी और उन्हें अपनी जो इंटायर फाइटर जेट्स की फ्लीट है उनमें इंटीग्रेट करने की बात करी थी। और एक इमरजेंसी प्रोक्योरमेंट के अंतर्गत चार सौ की संख्या में बेनेट सॉफ्टवेयर डिफाइंड रेडियोज को इसराइल से खरीदा गया था, जिसके पीछे का उद्देश्य ये था कि भारतीय वायुसेना इन सॉफ्टवेयर डिफाइंड रेडियोज को मिराज टू थाउजेंड, मिग ट्वेंटी नाइन और सुखोई थर्टी एम के आई जैसे जो फाइटर जेट है इनमें इंटीग्रेट करेगी। और सबसे खास बात यह है कि light combat aircraft Tejas mark one A में भी हमें ये सॉफ्टवेयर डिफाइंड रेडियोस देखने को मिलेंगे, जो कि एक सिक्योर नेटवर्क सेंट्रिक ऑपरेशन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले हैं। हालांकि यहाँ पर चीज़ें अच्छी भी हैं, बुरी भी हैं। दोस्तों आपको बताते चलें कि यहाँ पर लोगों के तर्क जो हैं वो काफ़ी अलग हैं। यहाँ पर लोगों का ये कहना है कि क्या हम ये काम पहले नहीं कर सकते थे? तो दोस्तों जब एच ए एल के सामने रिक्वायरमेंट रखी जाएगी तभी ना वो काम करेंगे, वो अपने मन से तो कुछ कर नहीं सकते। अब यहाँ पर जो सबसे बड़ी और एक बेनिफिट वाली बात है वो ये है कि तेजस की डिज़ाइन इंडिजिनस है और अगर कोई भी मॉडिफिकेशन हमें किसी भी समय में करना पड़ता है तो हम आराम से कर सकते हैं। जो डिले मेन होती है वो उन सिस्टम के सर्टिफिकेशन में होती है और यही चीज़ अभी तेजस मार्क वन ए के साथ है। कुछ सिस्टम जो नए अपग्रेड किए गए हैं, जैसे ही फाइनल सर्टिफिकेशन पूरा हो जाएगा डिलीवरी कंप्लीट कर ली जाएगी। हालांकि अब यहाँ पर कुछ लोग तर्क ये देते हैं कि क्या हम इन अपग्रेड्स को एयरक्राफ्ट को डिलीवर करने के बाद नहीं कर सकते चरणबद्ध तरीके से। दोस्तों यहाँ पर एच ए एल ने जो काम किया है डिलीवरी से पहले अपग्रेड देने का, इसके अपने बेनिफिट है। ये अप्रोच न सिर्फ एक लंबे समय तक तेजस मार्क वन ए को निर्विरोध रूप से ऑपरेशनल बनाए रखेगी, बल्कि हमें जो एक्स्ट्रा मंथ्स है और एक्स्ट्रा कॉस्ट है उससे भी बचाएगी। क्योंकि एक बार मान लीजिए हम एयरक्राफ्ट को डिलीवर कर देते हैं और फिर अगर हम उनको अपग्रेड करने बैठते हैं तो ये फिर से वही बात होगी कि हमें हैंगर में एयरक्राफ्ट को लंबे समय तक रखना पड़ेगा और वो ऑपरेशनल नहीं रहेंगे। तो इस चीज़ को एलिमिनेट करने के लिए पहले ही जो तैयारियां हैं वो पूरी कर ली गई हैं। इंपॉर्टेंट बात ये है कि ये अपग्रेड किसी एक या दो फाइटर एयरक्राफ्ट के लिए तो है नहीं। पहले तिरासी तेजस मार्क वन ए जो कि ऑर्डर किए गए थे दो हज़ार इक्कीस में, और अब एडिशनल सत्तानवे जेट्स में भी यही अपग्रेड हमें देखने को मिलेंगे। यानी ये सारे फीचर हमें टोटल एक सौ अस्सी जो फाइटर एयरक्राफ्ट है उन सभी में देखने को मिलने वाले हैं। पहला जो लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस है जिसका tail number L A five zero three three है, ये ऑलरेडी पहली उड़ान को तकरीबन अठारह मिनट तक पूरा कर चुका है अट्ठाईस मार्च दो हज़ार चौबीस में। और जो सर्टिफिकेशन है बस इसी का इंतज़ार है। जैसे ही ये मिड दो हज़ार चौबीस तक हो जाएगा, जो पहला एयरक्राफ्ट है ये इंडियन एयरफोर्स को डिलीवर कर दिया जाएगा। पहला एयरक्राफ्ट नाल एयरबेस में डिप्लॉय किया जाएगा जो कि राजस्थान में है, और वहां से जो तेजस की स्क्वाड्रन है ये ऑपरेशनल होगी। दरअसल ये वही स्क्वाड्रन है जहां पर पहले मिग इक्कीस सर्विस देते थे, लेकिन उनके जाने के बाद एक जो गैप क्रिएट हुआ है उसको फिल करने की जिम्मेदारी लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस के कंधों पर है।
एच ए एल न सिर्फ इस प्रयास में है कि सर्टिफिकेशन को पूरा करके पहला एयरक्राफ्ट डिलीवर किया जाए, बल्कि वो तेजस के प्रोडक्शन रेट को बढ़ाने के लिए भी यथासंभव प्रयास कर रहे हैं। अगर हम बेंगलुरु की प्रोडक्शन लाइन की बात करें तो इसके ऑपरेशनल होते ही जो प्रोडक्शन कैपेसिटी है ये सोलह एयरक्राफ्ट प्रति वर्ष की दर तक दो हज़ार पच्चीस तक प्राप्त कर ली जाएगी। हालांकि करंट कैपेसिटी की बात करें तो ये आठ एल सी ए प्रति वर्ष की है, लेकिन दो हज़ार पच्चीस तक इसे सोलह एयरक्राफ्ट प्रति वर्ष की दर तक बढ़ाया जाएगा और अगले तीन वर्षों में इसी संख्या को चौबीस एयरक्राफ्ट प्रति वर्ष की दर तक बढ़ाए जाने पर काम किया जा रहा है। हालांकि ये चीज़ें सुनने में काफ़ी अच्छी लगती हैं, लेकिन एच ए एल जो कि अपनी लेट लतीफ़ी के लिए जानी जाती है, उन्हें अब सीरियस हो, गंभीर होकर के इस प्रोग्राम पर स्टिक रहना होगा, तभी जाकर के तय किए गए समय पर हम जो एयरक्राफ्ट है वो डिलीवर कर पाएंगे। हालांकि सिर्फ बेंगलुरु की प्रोडक्शन लाइन ही नहीं बल्कि नासिक की प्रोडक्शन लाइन भी ऑलमोस्ट बन के तैयार है और रिपोर्ट में कहा जा रहा है कि दो हज़ार चौबीस के अंत तक या पच्चीस की शुरुआत में जो ये प्रोडक्शन लाइन है ये ऑपरेशनल हो जाएगी और लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस का निर्माण यहाँ पर किया जाएगा। वहीं अगर हम बात करें अपग्रेड्स की, तो हमने पूर्व में भी कहा कि ये एक स्वदेशी फाइटर एयरक्राफ्ट है जिसका डिज़ाइन और डेवलपमेंट पूर्णतया भारत में हुआ है और इस वजह से एक बड़ा बेनिफिट ये है कि भारत जब भी चाहेगा, जो भी अपग्रेड ऐड करना चाहेगा, भारत के पास इसकी खुली छूट होगी। भारत के पास कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। भारत अपने मन मुताबिक इन एयरक्राफ्ट्स को अपग्रेड करता रहेगा और ये एयरक्राफ्ट न सिर्फ मिग इक्कीस के जाने के बाद जो गैप क्रिएट हुआ है उसको फिल करेंगे, बल्कि मिग तेईस फ्लॉगर और जो मिग सत्ताईस जैसे एयरक्राफ्ट हैं इनके भी जाने के बाद जो गैप क्रिएट हुआ है ये इन्हीं के द्वारा फिल किया जाएगा। कुछ रिपोर्ट तो ये भी कहती है कि Tejas Mark one A Jaguar Darren one और डेरन टू को भी रिप्लेस करेंगे, जो कि काफ़ी लंबे समय तक भारतीय वायुसेना में ऑपरेशनल रहे हैं, लेकिन अब रिटायरमेंट की उम्र को प्राप्त कर चुके हैं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।